ऑटो सेक्टर के लिए जुलाई महीना काफ़ी शानदार होने वाला है। जुलाई के महीने में कई कार और बाइक कार एंड बाइक लॉन्च होने वाली है। इसी लिस्ट में एक नाम है hyundai exter का। Hyundai Exter 10 जुलाई को लॉन्च होने वाली है। इस कार का सीधा मुकाबला tata punch से होने वाला है। Hyundai Exter का सीधा मुकाबला tata punch से होगा, लेकिन hyundai Exter में पाँच ऐसे दमदार फीचर्स hyundai exter features मिलते हैं, जो tata punch में नहीं मिलते। अगर आप कार खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो पहले ये जान लें कि hyundai Exter में वो कौन से फीचर्स मिल रहे हैं, जो tata punch में नहीं मिलते हैं। ऑटो सेक्टर के लिए जुलाई महीना काफ़ी शानदार होने वाला है। जुलाई के महीने में कई कार और बाइक कार एंड बाइक लॉन्च होने वाली है। इसी लिस्ट में एक नाम है hyundai exter का। Hyundai Exter 10 जुलाई को लॉन्च होने वाली है। इस कार का सीधा मुकाबला tata punch से होने वाला है। Hyundai Exter का सीधा मुकाबला tata punch से होगा, लेकिन hyundai Exter में पाँच ऐसे दमदार फीचर्स hyundai exter features मिलते हैं, जो tata punch में नहीं मिलते। अगर आप कार खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो पहले ये जान लें कि hyundai Exter में वो कौन से फीचर्स मिल रहे हैं, जो tata punch में नहीं मिलते हैं। Hyundai ने अपनी दमदार माइक्रो सेगमेंट SUV Exter में इलेक्ट्रिक सनरूफ इलेक्ट्रिक सनरूफ देने का ऐलान किया है। हालाँकि ये फीचर आपको tata punch में नहीं मिल रहा है। exter में कंपनी ने इलेक्ट्रिक सनरूफ देने की बात कही है और ये सनरूफ वॉयस कमांड पर चलेगी। Hyundai Exter में डुअल कैमरा डैशकैम भी दिया जा रहा है, जो सेल्फी लेने में काम आएगा। ये डैशकैम फ्रंट और रियर दोनों के लिए काम करेगा। डैशकैम में 2.31 इंच का एलसीडी डिस्प्ले दिया गया है और स्मार्टफोन बेस्ड कनेक्टिविटी के साथ काम करेगा। डैशकैम में मल्टीपल रिकॉर्डिंग मोड्स भी दिए गए हैं। डैशकैम के ज़रिए आप फ्रंट और रियर दोनों कैमरे से फ़ोटो खींच सकते हैं। Hyundai Exter में एक सबसे खास फीचर मिल रहा है, जो tata punch में नहीं मिलता। ये फीचर है वायरलेस फ़ोन चार्जर। इस फीचर के ज़रिए आपको फ़ोन चार्ज वायरलेस के ज़रिए मिलेगा। हालाँकि tata punch में वायरलेस फ़ोन चार्जिंग का ऑप्शन नहीं मिलता है। इसके अलावा hyundai Exter में सीएनजी किट भी मिलेगी, ये tata punch में नहीं मिलता है। Hyundai Exter में एक दशमलव दो लीटर का चार सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिलेगा, इसके साथ ही कार में सीएनजी किट भी मिलेगी। बता दें कि ये फैक्ट्री फिटेड सीएनजी किट होगी, जो tata punch में नहीं मिलती है। हालाँकि tata punch का सीएनजी वेरिएंट ऑटो एक्सपो 2023 में शोकेस किया गया था। हालाँकि अभी तक इसे लॉन्च नहीं किया गया है।